इस कंप्लीट React कोर्स में हम लोग React js को स्टार्टिंग से लेके एंड तक सीखेंगे। React आज की तारीख में सबसे ज्यादा पॉपुलर सिंगल पेज एप्लीकेशंस को बनाने वाली लाइब्रेरी है। ये एक ऐसा टूल है जो कि फेसबुक के द्वारा मेंटेन किया जाता है, इसकी काफी डिमांड है अगर हम लोग जॉब्स की बात करें तो, और उसी के साथ साथ इसको इस्तेमाल करना एक बहुत अच्छा एक्सपीरियंस होता है। अगर आप लोगों को नहीं पता कि सिंगल पेज एप्लीकेशन क्या होता है, तो सिंगल पेज एप्लीकेशन एक ऐसी वेब एप्लीकेशन होती है जो कि एक बार लोड होती है और बाकी का सारा काम जावास्क्रिप्ट से होता है, चाहे वो एक पेज से दूसरे पेज का नेविगेशन हो, ये सारे के सारे काम बिना पेज को रिलोड किए सीमलेसली होते हैं। आप लोगों ने कोई ना कोई सिंगल पेज एप्लीकेशन अपनी लाइफ में जरूर विजिट करी होगी। हजारों रिक्रूटर्स आज की तारीख में React js को इस्तेमाल करके अच्छी एप्लीकेशंस बनाने वाले कैंडिडेट्स की तलाश में रहते हैं। इसीलिए अगर आप लोगों को जॉब चाहिए वेब डेवलपमेंट की फील्ड में तो React js आप लोगों के लिए एक बहुत इफेक्टिव टूल साबित हो सकता है। इस React कोर्स में हम लोग React को बहुत ही बेसिक से स्टार्ट करेंगे and then will raise the bar like anything. इस कोर्स का प्रीरिक्विजिट कुछ नहीं है, बस आप लोगों को अपना टाइम लेकर इस कोर्स के अंदर आना है और मैं आप लोगों को React js एकदम कंप्लीटली सिखा दूंगा। चाहे वो जावास्क्रिप्ट हो, उसके लिए भी हम लोग एक रिफ्रेशर प्लान करेंगे जिसमें सारे जावास्क्रिप्ट के वो कॉन्सेप्ट जो कि आप लोगों को React js को यूज करने के लिए चाहिए एक जगह पर मैं आप लोगों के लिए लेकर आऊंगा और React js को सीखना आप लोगों के लिए free, enjoying and worth it बनाऊंगा। React js कंपोनेंट्स पर आधारित होती है जो कि एक वेबसाइट को टुकड़ों में तोड़कर बनाने की प्रक्रिया होती है। एक कंपोनेंट को हम एक से ज्यादा बार इस्तेमाल कर सकते हैं सेम वेबसाइट में या फिर किसी दूसरी वेबसाइट में भी किसी एक वेबसाइट के कंपोनेंट को बहुत ही आसानी से इस्तेमाल किया जा सकता है। ये चीज React js को बहुत पॉपुलर बनाती है क्योंकि ये राइट वंस यूज एवरीवेयर वाले प्रिंसिपल को बहुत अच्छी तरह से लागू करती है। React की सबसे अच्छी बात यह है कि ये एकदम रॉ होती है, एकदम बेयर बोन्स होती है। आपको बहुत सारे React के अपने कॉन्सेप्ट को समझने की जरूरत नहीं है। इनफैक्ट सिर्फ प्रोग्रामिंग अगर आप लोगों को जावास्क्रिप्ट में आती है तो React को सीखना आप लोगों के लिए बहुत आसान बन जाता है। ये बात React के लिए और React को सीखने वाले डेवलपर्स के लिए बहुत अच्छी खबर है क्योंकि आप लोगों को अलग से बहुत सारे कॉन्सेप्ट सीखने की जरूरत नहीं है, उतना ज्यादा फाइल स्ट्रक्चर सीखने की जरूरत नहीं है। डायरेक्टली आप लोग React एप्लीकेशन को बहुत आसानी से बनाना स्टार्ट कर सकते हैं और existing libraries for example HTTP के लिए एक्सियोस वगैरह आप लोग इस्तेमाल कर सकते हैं React एप्लीकेशन के अंदर ही। इनफैक्ट React के अंदर तो राउटर भी नहीं होता है। राउटर का मतलब कि बिना पेज को रिलोड किए अगर आप लोग एक से दूसरी पेज में जाना चाहते हैं तो आप लोगों को राउटर भी अलग से इस्तेमाल करना पड़ता है। अब आप में से कई लोगों को लगेगा ये एक अच्छी खबर नहीं है, बट इनफैक्ट ये बहुत अच्छी खबर है क्योंकि आपको जो चीज चाहिए वो आप इंस्टॉल करते जाएंगे और आपकी एप्लीकेशन इससे एकदम लाइट वेट रहेगी। ये कोर्स एकदम फ्री होने वाला है और जितना भी मटेरियल होगा इस कोर्स के अंदर मैं आप लोगों को डिस्क्रिप्शन के अंदर देता रहूंगा, वो सारा का सारा एब्सोल्युटली फ्री रहेगा। आपको कुछ भी पे करने की जरूरत नहीं है। जितना इस react कोर्स को बेहतरीन और दी बेस्ट बनाने के लिए मुझे मेहनत और एफर्ट्स डालने पड़ेंगे वो मैं डालूंगा। आगे बढ़ने से पहले बस मैं चाहता हूं कि आप लोग इस वीडियो को लाइक कर दें और नीचे कमेंट में लिख दें this React course is helpful. जब आप ऐसा करते हैं तो मुझे दिल से बहुत अच्छा लगता है और आप लोग अगर ऐसा करेंगे तो मैं आप लोग को एक नीचे कमेंट में दिल भी दूंगा। तो मेक श्योर कि आप लोग कमेंट जरूर करें। अगर आप लोग इस चैनल से थोड़े टाइम से जुड़े हुए हैं तो आप लोग को पता होगा कि मैं एक हैंड्स ऑन पर्सन हूं। मैं बहुत ज्यादा थ्योरी पर बिलीव नहीं करता हूं। थ्योरी सिर्फ मैं उतनी बताता हूं जितनी आप लोगों को जरूरत है, या फिर अगर आप कोई एग्जाम बेस्ड प्रिपरेशन कर रहे हैं तो उसके लिए जितनी थ्योरी जरूरी होती है उतनी मैं बताता हूं। लेकिन react में मैं आप लोगों को इस तरह से बताऊंगा कि आप लोग इमीडिएटली projects बनाना सीख पाएं। मैं डायरेक्टली Installation से स्टार्ट करूंगा और आप लोगों को कुछ ऐसी टेक्निक्स बताऊंगा जो कि आप लोगों की लाइफ को बहुत आसान बना देंगी। कुछ ऐसी चीजें जो कि मुझे सालों साल लग गए सीखने में, बट आपको मैं इस कोर्स के अंदर इमीडिएटली बता दूंगा। हम लोग वीएस कोड को इंस्टॉल करेंगे, हम लोग नोड जेएस एनपीएम को इंस्टॉल करेंगे, हम लोग कुछ वीएस कोड की एक्सटेंशंस को देखेंगे, उसी के साथ साथ कुछ ऐसी बातें हम लोग देखेंगे जो कि आप लोगों की react जर्नी में आप लोगों को बहुत ज्यादा मदद करेगी। कम से कम आप लोगों को कोड टाइप करना पड़ेगा, एक ऐसी टेक्निक बताऊंगा। तो यार मुझसे तो बिल्कुल भी इंतजार नहीं होता, आप खड़े खड़े चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन के अंदर और वहां पर जाकर तबाही मचाते हैं, React js को स्टार्ट करते हैं, Installation वगैरह करके react के मास्टर बनने की जर्नी को हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो let's move to the computer screen now. चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में और अपनी React जर्नी को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, मैं आ चुका हूं अपनी कंप्यूटर स्क्रीन के अंदर और अब हम लोग React js को इंस्टॉल करेंगे। हम लोग देखेंगे क्या क्या वो टूल्स हैं जो कि हम लोगों को यूज़ करने हैं, इंस्टॉल करने हैं इस कंप्यूटर के अंदर, ताकि हम लोग React js के साथ काम कर पाएँ। तो सबसे पहले तो आपको नोड जेएस इंस्टॉल लिखना है, डाउनलोड नोड जेएस लिख लो, कुछ भी आप लिखो, आप इस पेज पर आओगे node J S dot org slash download. अब नोड जेएस क्या है अगर आप लोगों को नहीं मालूम तो यार नोड जेएस एक JavaScript का रन टाइम है जो कि आपके कंप्यूटर में आपको JavaScript एग्जीक्यूट करने में मदद करता है। अब यहाँ पर हम लोग JavaScript में देखेंगे नोड जेएस को यूज़ करना, बट अभी आप जल्दी से नोड जेएस को इंस्टॉल कर लो, ठीक है, क्योंकि नोड जेएस आप लोग जैसे इंस्टॉल करोगे उसके बाद ही आप JavaScript को इस कंप्यूटर के अंदर विदाउट ब्राउज़र यूज़ कर पाओगे। तो हम चाहते हैं बिना ब्राउज़र के हम लोग JavaScript को रन कर सकें, इसीलिए हम लोग यहाँ पर नोड जेएस को इंस्टॉल कर रहे हैं। अब जैसे ही ये मैंने इंस्टॉल कर लिया, आप विंडोज़ पर है तो विंडोज़ के लिए कर लो, मैक ओएस पे हो मैक ओएस के लिए कर लो, या फिर अगर आप एक बहुत ही एडवांस यूज़र हो तो आप source code से भी बिल्ड कर सकते हो। बट मैं ये कहूँगा कि आप लोग जिस भी ओएस में हो जल्दी से इंस्टॉल करके इसको सेटअप को रन करो, नेक्स्ट पर क्लिक करो, सारे लाइसेंस एग्रीमेंट को पढ़ लो, मैं पढ़ लेता हूँ जैसे परमिशन सॉफ्टवेयर, और एक्सेप्ट कर लेता हूँ एग्रीमेंट को, नेक्स्ट पर क्लिक करता हूँ और नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद नेक्स्ट पर क्लिक करके और इसको बिना छेड़ा छाड़ी किए इसको अलाउ करके परमिशन को जल्दी से नोड जेएस के Installation को 36 कर देता हूँ। देखो थोड़ा सा टाइम ज़रूर लगा लेकिन ये इंस्टॉल हो गया। फिनिश पर क्लिक करता हूँ और जैसे ही मैं फिनिश पर क्लिक करूँगा ये मेरा इंस्टॉल हो चुका है। अब अगर आप लोग के पास वी एस कोड नहीं है, फिर आप लोग पहली बार कोडिंग कर रहे हो, नए हो कोडिंग में, तो आप एक source code एडिटर जो कि मैं इस कोर्स में यूज़ करने वाला हूँ वो आप लोग डाउनलोड कर सकते हो। V S code user setup download हो गया है मेरे ओ एस के लिए, आप इसको रन कर लो। और अगर आपका ये इंस्टॉल्ड भी है ना तो एक और बात आप लोग को बताता हूँ बड़ी इंटरेस्टिंग सी। आप एक्सेप्ट करो लाइसेंस एग्रीमेंट को पढ़ने के बाद और नेक्स्ट पर क्लिक करो, और उसके बाद ना ये देखो मैंने क्या क्या चीज़ें चेक कर रखी हैं। आप लोग ये देखो, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये बहुत सारे लोग चेक नहीं करते हैं और फिर उसके बाद उनको दिक्कत आती है। आगे बताऊंगा क्या दिक्कत आती है। ये बॉक्सेस को चेक करने से क्या होगा कि आप लोग यहाँ पर राइट क्लिक करोगे तो आपको ये ऑप्शन मिल रहा है ओपन विद कोड। मैं इसी फोल्डर को वी एस कोड में ओपन कर सकता हूँ। तो कुल मिलाकर बात यहाँ पर यह आ रही है कि मैं अगर यहाँ पर ये सारे के सारे ऑप्शंस को चेक करता हूँ तो मुझे बहुत सारी एडवांटेजेस मिलती हैं, बहुत सारे फीचर्स को यूज़ मैं कर पाऊँगा। मैं डेस्कटॉप आइकन नहीं चाहता, इसलिए मैंने डेस्कटॉप आइकन पे चेक नहीं किया। आप लोग को डेस्कटॉप आइकन चाहिए तो आप इसको भी चेक कर सकते हैं। अगर आपका इंस्टॉल्ड भी है वी एस कोड, उसके बाद भी आप चिंता मत करना, कोई डेटा आपका नहीं जाएगा, कोई भी आपने कोड वोड लिखा है वो नहीं उड़ेगा। नेक्स्ट पर आप क्लिक करें, इंस्टॉल पर क्लिक करें। मेरे कंप्यूटर में भी इनफैक्ट अगर मैं आपको बताऊँ तो इंस्टॉल्ड है वी एस कोड अभी, बट दोबारा से मैंने सेटअप को रन कर दिया तो ये जो भी सेटिंग्स मैंने दी हैं इसको चेक बॉक्सेस को टिक करके वो ओवरराइड कर देगा। और अब अगर आपको यहाँ पर राइट क्लिक करके ये चीज़ नहीं देखने को मिलती है तो अब मिलने लग जाएगी। अगर नहीं मिली है तो शायद एक रीस्टार्ट आपको लगे, but 90% of the cases में ऐसे ही देखने को मिल जाती है। आप लॉन्च वी एस कोड को अनचेक कर सकते हो अगर आप लोग को वी एस कोड को लॉन्च नहीं करना है, और फिनिश पर क्लिक कर दो। तो हमने यहाँ पर नोड को इंस्टॉल किया और एन पी एम को इंस्टॉल किया। अब आप कहोगे नोड को तो किया, एन पी एम को कहाँ किया? तो यार नोड जे एस को जब आप इंस्टॉल करते हो तो एन पी एम भी इंस्टॉल हो जाता है। मैं राइट क्लिक करके जैसे ही विंडोज़ पावर शेल को खोलूंगा और मैं यहाँ पर नोड माइनस माइनस वर्जन लिखूंगा तो आप लोग देखो मेरे नोड का वर्जन यहाँ पर ये दिखा रहा है, और मैं N P M minus minus version लिखूंगा तो एन पी एम का वर्जन भी ये मुझे दिखा देगा। अब बहुत सारे लोग ये कहेंगे कि यार जब हम लोग देख रहे हैं इस कोर्स को तो नोड का वर्जन तो आगे बढ़ चुका है, एन पी एम का वर्जन भी आगे बढ़ चुका है। आप चिंता मत करो, लेटेस्ट वर्जन आप डाउनलोड करो नोड और एन पी एम का, और बिल्कुल भी बहुत ज़्यादा चीज़ें नहीं बदलती हैं। अगर आप इस वीडियो को मे बी 25-30 साल के बाद देख रहे हो तो मुझे नहीं मालूम, लेकिन अगर आप रिसेंटली इस वीडियो को देख रहे हो तो कोई दिक्कत नहीं है। नोड का वर्जन तो यार इनफैक्ट बहुत जल्दी चेंज होता रहता है और इट्स हाईली लाइकली कि आपका ये जो वर्जन है ये ऐसा बिल्कुल भी नहीं रहेगा। तो टेंशन आप बिल्कुल भी मत लेना, आगे बढ़ना, इंस्टॉल करने के बाद जैसे जैसे मैं बता रहा हूँ वैसे वैसे करना और थिंग्स विल बी फाइन। अब हम लोग क्या करेंगे कि हमने वी एस कोड इंस्टॉल किया, हमने नोड एन पी एम इंस्टॉल किया, एन पी एम नोड के साथ ही इंस्टॉल हो गया। अब वी एस कोड भी हमने इंस्टॉल कर लिया। अब मैं आप लोगों को एक चीज़ और इंस्टॉल करवाऊंगा और वो है react डेव टूल्स। ठीक है, ये क्रोम एक्सटेंशन है। अगर आप लोग गूगल क्रोम में हैं तो ये क्रोम एक्सटेंशन है, मैं रिकमेंड करूंगा गूगल क्रोम में ही आप लोग रहें। और ये फेसबुक के द्वारा बनाई गई एक्सटेंशन है। अब ये एक्सटेंशन क्या करती है, आपके सारे के सारे React कंपोनेंट्स को कुछ इस तरह से दिखाती है जैसे कि आप देख रहे हो, और आपको पता चलता है क्या प्रॉप्स आपने भेजे हुए हैं, क्या स्टेट है आपके कंपोनेंट्स की। अब अगर ये सारे के सारे टर्म्स आपको अजीब से लग रहे हैं तो आगे मैं बताऊंगा इन टर्म्स के बारे में भी, टेंशन मत लेना आप लोग। अभी के लिए बस इसको ऐड टू क्रोम करने का, ऐड एक्सटेंशन करने का, इंस्टॉल हो जाएगी आपके कंप्यूटर के अंदर।
और यार ये इंस्टॉल हो चुकी है। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, इसको इंस्टॉल तो हमने कर लिया है, अब हम आ जाएंगे जल्दी से वी एस कोड में। कोई भी फोल्डर आपको वी एस कोड में अगर खोलना है, फॉर एग्जांपल अगर मान लो मैं एक React प्रोजेक्ट पर काम कर रहा हूँ, तो मैं क्या करता हूँ कि मेरा जो React प्रोजेक्ट का फोल्डर है मैं उस पर राइट क्लिक करके ओपन विद कोड कर लेता हूँ। तो ये जो फोल्डर है मेरा, जो यहाँ पर अभी एक्सप्लोरर में देखने को मिल रहा है आपको, ये फोल्डर मेरा वी एस कोड में यहाँ खुल गया। आप यहाँ पर trust the author of the folder करके यहाँ पर क्लिक कर सकते हो और इसके बाद आप लोग यहाँ पर अगर this dot T X T नाम से एक फाइल बनाओगे तो वो यहाँ पर भी बन जाएगी। देखो यहाँ पर भी बन गई। तो आपके फोल्डर जो है यहाँ पर जो दिखाई पड़ रहे हैं और यहाँ पर जो दिखाई पड़ रहे हैं वो सिंक में है। अगर मान लो मैंने यहाँ पर इसको खोल के कुछ लिख दिया इसमें और कंट्रोल एस कर दिया तो वो मुझे वी एस कोड में भी देखने को मिल जाएगा। ये देखो, ये मुझे यहाँ पर भी देखने को मिल गया। तो कुल मिलाकर बात यह है कि ये यहाँ पर सारे के सारी फाइल्स और फोल्डर्स जब आप देखते हो तो बहुत ही अच्छी तरह से आप लोगों को आपके सामने रहती हैं चीज़ें यार। आपका जो फोल्डर है वो आपके सामने है, उसके अंदर क्या चीज़ ऐड हुई है, क्या चीज़ ऐड नहीं हुई है, ये सब चीज़ें आपके सामने हैं, आप यहाँ पर बड़े आराम से देख सकते हो। अब कुछ एक्सटेंशंस की बात करेंगे। देखो यार, आप लोग विजुअल स्टूडियो कोड को एक्सटेंशन से और ज़्यादा इन्हांस कर सकते हो उसकी फंक्शनैलिटी को। अब देखो बहुत सारी ग्लोबल एक्सटेंशंस मैं यूज़ कर रहा हूँ। मैं क्या करूँगा इस वर्क स्पेस में, इनफैक्ट मैं सब जगह से ही उसको मैं डिसेबल कर दूंगा। अगर आपने कोई एक्सटेंशन नहीं डाली है कभी भी वी एस कोड में तो आपको कोई टेंशन नहीं होगी, ठीक है, कभी भी कोई टेंशन नहीं होगी। बट क्योंकि मैंने डाली हुई है बहुत सारी, तो मैं क्या करूँगा, डिसेबल कर लूँगा सारी एक्सटेंशंस को। अब मैं अलग अलग लैंग्वेजेस में काम करता रहता हूँ, अलग अलग चीज़ों में काम करता रहता हूँ, तो मेरे पास बहुत सारी एक्सटेंशंस हैं। बट आप अगर कोई एक्सटेंशन यूज़ नहीं करते तो आपको यहाँ पर कोई भी एक्सटेंशन नहीं मिलेगी। कुछ एक्सटेंशंस हम लोग डाउनलोड करेंगे। सबसे पहली तो थंडर क्लाइंट। अब ये क्या है, थंडर क्लाइंट क्या है? आप में से कई लोग सोचोगे कि यार ये थंडर क्लाइंट से होगा क्या। इंस्टॉल करो सबसे पहले। इंस्टॉल करने के बाद आपने अगर पोस्टमैन के बारे में सुना है तो ये पोस्टमैन का ऑल्टरनेटिव है, और अगर आपने पोस्टमैन के बारे में नहीं सुना है तो टेंशन ही मत लो, थंडर क्लाइंट के बारे में सुन लो। क्योंकि होता क्या है कि जब भी आपको एच टी टी पी रिक्वेस्ट मारनी है, फॉर एग्जाम्पल मुझे एक ए पी आई टेस्ट करनी है, मैं न्यू रिक्वेस्ट पर क्लिक करूँगा और यहीं के यहीं अपनी ए पी आई टेस्ट करूँगा। थंडर क्लाइंट वाले एक टेस्ट करने के लिए गेट ए पी आई देते हैं, आप इस पर सेंड पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपका रिस्पॉन्स आ जाएगा। देख रहे हो, ये सारा का सारा रिस्पॉन्स आ गया। तो थंडर क्लाइंट मैं कहूँगा ये विजुअल स्टूडियो कोड की एक्सटेंशन है जो कि आप लोगों को गेट पोस्ट रिक्वेस्ट और अपनी ए पी आईज़ को टेस्ट करने की लग्जरी प्रदान करती है। आप लोग बड़े आराम से यहाँ पर न्यू रिक्वेस्ट पर क्लिक करके यहाँ पर अपनी ए पी आई का लिंक डाल सकते हो, सेंड पर क्लिक कर सकते हो। सेंड पर आप जैसे क्लिक करोगे यहाँ पर आप लोगों को ये चीज़ें देखने को मिल जाएंगी, जो भी रिस्पॉन्स आपकी ए पी आई देती है, ठीक है। तो ये थंडर क्लाइंट के बारे में हो गया। इस पर वापस आएंगे, डेफिनेटली वापस आएंगे यार, हम लोग काम करेंगे थंडर क्लाइंट को लेकर। और इसी के साथ साथ और एक्सटेंशंस की बात कर लेता हूँ। ई एस सेवन React, ये वाली, ये वाली extension React Redux snippets, no no not this one, वो ग्राफ क्यू एल भी होता है उसमें, हाँ ये है E S seven React Redux GraphQL React Native snippets. बहुत कमाल की एक्सटेंशन मैं कहूँगा, बहुत मज़ेदार एक्सटेंशन यार, मज़ा आ जाएगा आप लोग को भी यूज़ करके। इसको अभी इंस्टॉल कर लो, देखो मैंने इंस्टॉल कर रखी है, आप लोग इंस्टॉल पर क्लिक करना, आपकी भी इंस्टॉल हो जाएगी। अब ये क्या होता है कि इस एक्सटेंशन से आप लोग बड़े आराम से थोड़े बहुत कोड लिखोगे, I am P लिखोगे ये चीज़ आ जाएगा, इंपोर्ट कर पाओगे मॉड्यूल को आप, I am N लिखोगे ये चीज़ आ जाएगी और ये चीज़ आप फिर चेंज कर पाओगे। इसी के साथ साथ क्लास बेस्ड कंपोनेंट्स और फंक्शन बेस्ड कंपोनेंट्स ये बड़े आराम से आप लोग कर सकते हो, प्रोटोटाइप्स वगैरह आप लोग लिख सकते हो। देख रहे हो यहाँ पर बड़े आराम से आप ये सारे काम कर सकते हो। और आगे बताऊंगा ये सब चीज़ें क्या होती हैं, टेंशन मत लो, अभी इंस्टॉल कर लो बस, ठीक है। इसी के साथ साथ एक एक्सटेंशन और जो मैं यूज़ करता हूँ वो है, देखो बहुत सारी एक्सटेंशन है मेरे दिमाग में, अगर मैं यहाँ पर उनको एन्यूमरेट करने बैठ गया तो बहुत हो जाएंगी। ब्रैकेट पे कलर कलराइजर, इससे क्या होता है, मान लो मेरे बहुत सारे ब्रैकेट्स हैं जो कि JavaScript में होते ही हैं, अगर आप लोग कॉलबैक्स वगैरह यूज़ करोगे तो बहुत सारे ब्रैकेट्स आ जाते हैं। तो कौन सा ब्रैकेट कहाँ बंद हो रहा है, क्या करता है कि अगर ये ब्रैकेट यहाँ बंद हो रहा है तो इसका कलर भी पिंक कर देगा, इसका कलर भी पिंक कर देगा, तो मुझे पता चल जाएगा पिंक कलर देखकर कि ये जो ब्रैकेट खुला है ये यहाँ पर बंद हो रहा है, ठीक है। तो ये बहुत काम की एक्सटेंशन होती है। उसी के साथ साथ एक ऑटो रीनेम टैग करके एक्सटेंशन है। ऑटो रीनेम टैग क्या करती है, ऑटो रीनेम टैग सिंपली आपने अगर एक टैग खोला, अब React में क्या होता है, हम कस्टम कंपोनेंट्स यूज़ करते हैं। जैसे मान लो मैंने एक कंपोनेंट बनाया nav bar, capital nav bar, ठीक है। तो मैं क्या करूंगा कि अगर nav बार को nav बार टू करूंगा तो उसका क्लोजिंग टैग भी चेंज हो जाएगा। तो ये भी आप इंस्टॉल कर लो, इसको भी हम लोग देखेंगे, ये भी मैंने यहाँ पर जो है इंस्टॉल कर ली है। इसी के साथ साथ एक लाइव सर्वर नाम की एक्सटेंशन है जो कि यार मैं एक्सपेक्ट करूंगा आपको पता होना चाहिए एक्सटेंशन क्या है, बट अगर नहीं भी पता तो इंस्टॉल करो इसको। मैंने कर रखी है इंस्टॉल। ये सिंपली क्या करेगा, अगर हम कोई भी स्टैटिक पेज बनाएंगे तो उस पेज को अगर मैं विजुलाइज करना चाहता हूँ तो मैं बड़े आराम से गो लाइव पर क्लिक करके उसको विजुलाइज कर सकता हूँ, ठीक है। इसी के साथ साथ एक ऑप्शनल एक्सटेंशन मैं यहाँ पर आप लोगों को रिकमेंड कर रहा हूँ। देखो अगर मैं एक्सटेंशंस पे आ गया तो बहुत सारी बहुत बड़ी लिस्ट है, तो मैं बस उतनी आपको एक्सटेंशन इंस्टॉल करवाऊंगा जितना आप लोग React के साथ बहुत अच्छे से काम कर पाओ, ठीक है। तो प्रेटियर आप लोग डाउनलोड कर लेना और इसको इनेबल कर लेना, बट अगेन प्रेटियर अपने आप में थोड़ा सा समझना इसको मुश्किल है, तो उसके बारे में कभी और हम लोग बात कर लेंगे किसी और वीडियो में। अभी के लिए प्रेटियर ऑप्शनल है, अगर आप लोग करना चाहते हो तो कर लो, नहीं करना चाहते हो तो भी कोई टेंशन नहीं है, इसके बिना भी काम हो जाएगा, ठीक है। ये एक कोड फॉर्मेटर है सिंपली, ठीक है। तो I hope कि यहाँ पर आप लोगों को ये चीज़ें सारी अच्छी तरह से आपके कंप्यूटर में इंस्टॉल हो गई, आपको समझ में आ गया हम लोग यहाँ पर क्या कर रहे हैं। आपने सब कुछ डाउनलोड कर लिया, मैं आशा करता हूँ किसी को दिक्कत नहीं आएगी। यार देखो हमने React डाउनलोड किया, हमने ये क्रोम एक्सटेंशन डाउनलोड करी, वी एस कोड डाउनलोड किया, एक्सटेंशन डाउनलोड करी, मुझे नहीं लगता किसी को दिक्कत आएगी। अगर कोई विंडोज़ सेवन यूज़ कर रहा है, एक्सपी यूज़ कर रहा है, तो प्लीज़ यार अपडेट कर लो यार, पुरानी टूल्स क्यों यूज़ करते हो। बहुत सारे लोग विंडोज़ सेवन और एक्सपी लेकर मेरे पास आते हैं कि यार ये चीज़ ऐसे नहीं हो पा रही है, ये चीज़ आपके में ऐसी दिख रही है, मेरे में ऐसी दिख रही है। तो यार क्यों दिखेगी आपके में और मेरे में सेम, जब आप एक्सपी यूज़ कर रहे हो। मैं यहाँ पर विंडोज़ टेन यूज़ कर रहा हूँ, इलेवन में माइग्रेट करने के लिए प्लान कर रहा हूँ, इंतजार कर रहा हूँ जैसे इलेवन आएगी मैं एकदम से जंप कर जाऊँगा इलेवन में,
अरे हम तो फकीर आदमी हैं, झोला लेके चल पड़ेंगे जी।
क्योंकि यार updates are always good, update हमेशा बढ़िया होते हैं। तो I hope कि आप लोग को अभी यहाँ पर सेटअप वगैरह सब कुछ अच्छे से समझ में आ गया और आपके कंप्यूटर में सब कुछ सेटअप हो गया। आने वाले वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि स्टेट्स क्या होती हैं, प्रॉप्स क्या होती हैं, React के और भी बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स हैं जिनकी हम लोग बात करेंगे।
और हम लोग projects बनाएंगे, बड़े बिंदास मज़ेदार धमाकेदार projects हम लोग बनाने वाले हैं इस कोर्स के अंदर। तो यार आप लोग playlist को ज़रूर एक्सेस कर लेना, मैं एक playlist बनाऊंगा और उस playlist का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डालूंगा और वो playlist सब लोग एक्सेस कर लेना, क्योंकि सारे वीडियोज़ मैं उसी playlist के अंदर डालने वाला हूँ। अभी मैंने वो playlist नहीं बनाई है क्योंकि ये पहला वीडियो है, बट आपको वो playlist मिल जाएगी। आप लोग या तो डिस्क्रिप्शन से लिंक ले लेना, या फिर आप लोग अगर यहाँ पर playlist सेक्शन में भी जाते हो चैनल के, तब वहाँ से भी आप लोग जो है देख सकते हो, वहाँ पर आपको मिल जाएगी playlist, ठीक है। तो यहाँ पर आपको कहीं ना कहीं playlist देखने को मिल जाएगी, उसको ज़रूर एक्सेस कर लेना, बुकमार्क कर लेना और सेव भी कर लेना, क्योंकि उसी में मैं सारे के सारे जो वीडियोज़ हैं आने वाले वो डालूंगा। इसके बाद हम लोग डिस्कस करेंगे React के कुछ इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट के बारे में। हम लोग ये देखेंगे कि create react app से एक बेसिक React ऐप कैसे बनाई जा सकती है, और उसी के साथ साथ कुछ फाइल स्ट्रक्चर होता है React का, उसको समझने की कोशिश करेंगे। और आपको इतने आराम से बताऊंगा ना मैं, बिल्कुल नीचे से एकदम जीरो से स्टार्ट करते हुए, इवन अगर JavaScript भी कच्ची है आपकी उसको भी पक्का करते हुए, और आपको ऐसी लेवल पर लेकर जाऊंगा कि React में काम करना आप लोगों के लिए बहुत आसान हो जाएगा। तो विद that said, हम लोग अगले वीडियो में मिलेंगे जहाँ पर हम लोग React के कुछ इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट के बारे में बात करेंगे। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.